और उसकी जो velocity है, as a function of time दिया हुआ है, अब कहता distance travel by 1 to 2 second, अब आपको याद करो कि मैं आपको बताया था, कि जब कभी भी उल्टा जाते हैं, velocity से, नीचे से उपर जाते हैं, velocity से position के side जाएंगे, तो integration तो लगे गए लगेगा, यह तो clear है, अब integrate करना पड़ेगा किसको, जो velocity function दिया हुआ है, तब जागे position निकलेगा, ठीक है, तो जो velocity दिया हुआ है, velocity यह, यह जो velocity दिया हुआ है, इन्होंने, वो है capital A T, और plus capital V T का square, this is the velocity as a function of time, अब कहता है कि जब distance travel between the time, T is equal to limit दिया हुआ, limit T is equal to 1 second to 2 second में कितना distance travel करेगी, तो distance velocity से कैसे निकालते हैं, आपक है, कि B is equal to क्या लिखते हैं, dx upon dt, B is equal to dx upon dt is equal to capital A T, और plus B T का square है, clear, इसका मतले भी हुआ कि dx is equal to capital A T plus B T का square, and that is the dt, clear, यह इस तरह से हम इसको अब integrate कर देंगे, ठीक है, जब time T1 था, जब time T1 था, तो distance 0 था, जब time T, क्योंकि between निकालना न, between, between, यहां यह point A से point B तक का distance निकालना, तो यहां x is equal to 0, time T1 is equal to 1, और यहां distance x हो गया, time T2 हो गया, ठीक है, तो यह time x हो गया, और take value 2 हो गया, अब इसी को solve कर लेंगे, तो हमें final solution मिल जाएगा, अब इसको integrate करने सबको आता होगा, जिसको नहीं आता है, उसकी हालत बहुत बुरी है भाई, अगर इसको आप integrate नहीं कर सकते, आपको फिर से पढ़ने की जुरत है, तो यह A और T square by 2, प्लस B और T की power 3 upon 3, यह, अब limit डाल दो 1 से 2 तक, जब 1 से 2 तक limit डालोगे, तो यहां मिलेगा आपको A by 2 और प्लस, यहां मिलेगा B, A, B और 8 upon 3, 8 upon 3, तो 8 upon 3, को माइनस उनस तो नहीं है, यह, A T plus B T, 2, 2 की power 3 तहां, यहां, एक मिनिट यहां, क्या था, T था न, तो इंटिग्रेट करके square बनेगा, और यह सारी चीज़ है, ठीक है, तो यह 1, पहले, पहले upper limit रखेंगे न, यह, तो यह वाली जो, यह जो limit है, यह, थोड़ा सा गलती करती है, यहां से जो upper limit रखेंगे, तो A और प्लस, यह 4 divided by 2, प्लस, ठीक है, B और यह जाएगा, 8 divided by 3, और minus, यह, minus lower limit यह वाला रखेंगे, ठीक न, आपको पता यह वाला रखेंगे, तो A, 1 का square 1 by 2, और प्लस, ठीक है प्लस, B और by 3, इसको पुरा हम solve करेंगे, ठीक है, तो चलो, इक बार solve कर लेते हैं, तो A, 2 A और minus A by 2, प्लस, ठीक है, प्लस, 8 B अपन 3, और minus by 3, ठीक है, तो A आजाएगा, 2 A, और यह, जो 2 A solve करोगे इसको, तो 2 A, 4 और यह, 3 A by 2, 3 A by 2, और A जाएगा, 3 A by 2, और प्लस, 7 B by 3, ठीक है, तो यह, इसका final 3 A by 2, और 7 B by 3, ठीक है, तो 3 A by 2, 7 B by 3, ठीक है, तो 3 A by 2, 7 B by 3, ठीक है, ठीक है, एक एक प्लियर है, A option इसका correct है, next, झाल झाल